Question number 19. Observe the set of four figures A, B, C and D and the answer the following questions. इन चारों फिगर्स को ऑब्जर्व करिए और नीचे दिए गए क्वेश्चन के पार्ट्स का आंसर बताइए। तो यहाँ पे 19 का जो फर्स्ट पार्ट है, which of the figures shows mutualism, इसमें से कौन सा ऐसा फिगर है जो कि म्यूचुअलिज्म शो करता है। तो यहाँ पे देखिए फिगर ए को, फिगर ए ही इसका आंसर है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पिक्चर काफ़ी ज़्यादा ब्लर है, लेकिन फिर भी थोड़ा-थोड़ा आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं। जो फिगर ए में शायद एक लाइकिन जैसा कोई स्ट्रक्चर दिया हुआ है। लाइकिन क्या होता है? फंगस और एल्गे का एसोसिएशन जो कि म्यूचुअलिज्म शो करता है। म्यूचुअलिज्म एक ऐसा population इंटरेक्शन है जिसमें कि दो स्पीशीज आपस में एक दूसरे के लिए हेल्पफुल होते हैं एक दूसरे की लाइफ साइकिल कंप्लीट करने में, और दोनों ही स्पीशीज़ को एक दूसरे से फ़ायदा भी होता है। फिर उसके बाद हम आते हैं 19 के सेकंड पार्ट पे। What kind of association is shown in D, यानी कि फिगर डी में कौन सी तरह का जो एसोसिएशन है वो देखने को मिल रहा है। तो इसमें आप देखेंगे कि एक बड़ा जानवर दिखाया जा रहा है और उसी के साथ एक छोटा जानवर है यहाँ पे। तो फिगर डी जो है वो प्रिडेशन शो करता है, यानी कि शिकार। प्रिडेशन एक ऐसा population इंटरेक्शन है जिसमें कि जो दो स्पीशीज़ होती हैं उनमें से एक स्पीशीज़ जो होती है वो प्रिडेटर होती है, जो इसका वहाँ पे फ़ायदा हो रहा है, और दूसरी जो होती है वो यहाँ वहाँ पे प्रे होती है जिसका वहाँ नुकसान हो रहा है। प्रिडेशन में हमेशा ही जिस स्पीशीज़ का नुकसान होता है उस स्पीशीज़ की डेथ हो जाती है, क्योंकि ये एक ऐसा population इंटरेक्शन है कि किसी एक स्पीशीज़ की डेथ होना ज़रूरी है, चाहे तो प्रेडेटर की होगी या प्रे की। ज़्यादातर केसेस में देखा गया है कि प्रे की ही डेथ होती है। प्रेडेटर का काफ़ी ज़्यादा कम ऐसा परसेंटेज होता है कि वो कभी किसी एनवायरमेंटल फैक्टर के साथ मर जाए। तो फिर हम आते हैं अगले प्रश्न पे। Name the organisms and the association in the figure C, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनिज्म और एसोसिएशन का नाम बताइए जो कि फिगर सी में है। तो फिगर सी में हम देख सकते हैं कि हमें काउ, बुफेलो जैसा कोई एक जानवर दिख रहा है और उसके ऊपर एक बगुला बैठा हुआ है जिसे हम कैटल एग्रेट्स कहते हैं। तो इस तरह का जो एसोसिएशन होता है वो कहलाता है कमेंसलिज्म। कमेंसलिज्म में क्या होता है कि जिसमें दो स्पीशीज़ होती हैं और वो दोनों ही आपस में जब इंटरेक्ट करती हैं तो उसमें से एक स्पीशीज़ को बेनिफिट होता है और दूसरे स्पीशीज़ को नुकसान ना हो करके फ़ायदा भी नहीं होता, तो वो अनअफेक्टेड रहती है throughout the interaction. Same यहाँ पे यही देखा गया है कि जो कैटल्स होते हैं वो घास चर रहे हैं और जो कैटल एग्रेट्स हैं वो उनके पीठ पर बैठ करके उनके स्किन पे लगे हुए छोटे-छोटे कीड़ों को खा रही हैं। इससे क्या होगा, जो कैटल एग्रेट्स है वो अपना पेट भरती हैं और अपना सर्वाइवल करती हैं, जबकि जो यहाँ बफेलो है उनको कोई इफेक्ट नहीं रहता। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वो स्पीशीज़ जिसको यहाँ पे फ़ायदा हो रहा है वो कैटल एग्रेट है और वो स्पीशीज़ जिसको यहाँ पे नुकसान हो रहा है वो बफेलो है। फिर उसके बाद हम आते हैं लास्ट पार्ट पे, what role is the insect performing in B. बताइए कि फिगर बी में इंसेक्ट के द्वारा कौन सा रोल निभाया जा रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक फ्लावर जैसा कोई स्ट्रक्चर है और उसके ऊपर कोई कीड़ा बैठा हुआ है। Figure B shows insect is phytophagous that feed on sap of plants. ये दिखा रहा है कि जो इंसेक्ट है वो फाइटोफेगस है इन नेचर और वो प्लांट के सैप पर फीड कर रहा है। फाइटो का मतलब होता है प्लांट और फेगस का मतलब होता है टू इनगल्फ, यानी कि एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि प्लांट पर फीड करे उसे हम फाइटोफेगस कहते हैं। जैसे कि बटरफ्लाई, बीज या फिर लॉकस्ट, टिड्डे जिसे हम कहते हैं, वो फाइटोफेगस होते हैं। इनमें से तो कुछ ऐसे होते हैं जो कि केवल प्लांट्स के फ्लावर पार्ट पर ही अपना टारगेट बनाते हैं, जैसे कि बटरफ्लाई और बीज। ये केवल प्लांट के जो फ्लावर वाले पार्ट होते हैं उनसे अपना नेक्टर निकालते हैं और अपना सर्वाइवल पूरा करते हैं। इनके पास नेक्टर निकालने के लिए एक सकिंग ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है जो कि इनको हेल्प करती है कि जो नेक्टर है फ्लावर में वो उससे निकाल सके।